नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने कार्यक्रम ank bolte hain और मैं हूं Arviend Sud, numerology and vastu coach. चर्चा चल रही है आजकल आपके साथ दोस्तों कि आपकी date of birth के अंदर या आपके चार्ट के अंदर या numeroscope के अंदर कौन से अंक जब प्रेजेंट होते हैं तो उसका आपके जीवन के ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है और क्या आपकी वो स्ट्रेंथ होती है और कैसे आप उसको पहचान के जीवन में एक्सप्लोर करके आगे बढ़ सकते हैं। पिछले एपिसोड में दोस्तों अगर मैंने आप, आपने नहीं देखा है तो देखिए, मैंने आपके साथ बात की थी कि अगर आपकी date of birth के अंदर चार, नौ और दो अगर ये तीनों अंक आते हैं तो उसका आपके जीवन पे क्या प्रभाव पड़ता है। और आज बात करूंगा आपके साथ कि अगर आपकी date of birth के अंदर या आपके चार्ट के अंदर तीन प्रकार के अंक जो आते हैं वो हैं तीन यानी कि जुपिटर यानी कि बृहस्पति, नंबर पांच यानी कि मरकरी बुध और नंबर सात यानी कि केतु। अगर ये अंक तीन, पांच और सात, अगर ये तीनों अंक आपकी date of birth के अंदर आते हैं तो इसको क्या बोला जाएगा? इसको बोला जाएगा Emotional Plane. लेकिन उससे पहले मन की बात हमेशा करता हूं, आज भी करूंगा दोस्तों। कहते हैं दोस्तों, कभी किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता, कभी किसी को मुकम्मल जहां नहीं मिलता, कहीं जमी तो फिर कहीं आसमान नहीं मिलता। ऐसा नहीं कि तेरे जहां में प्रेम ना हो, मगर जहां उम्मीद हो अक्सर वहां नहीं मिलता। कारण हम दोस्तों जितने भी लोग हैं सबके जीवन में कुछ ना कुछ तो कमियां हैं और हमेशा रहेंगी, हमेशा रहेंगी। क्या कर सकते हैं हम लोग, हम क्या कर सकते हैं? जो हमारी कमियां हैं उसको सिर्फ हमें पहचानना है दोस्तों। अगर हम उसको पहचान पाएंगे तो हो सकता है कि जो कमियां जीवन में परमात्मा में रह गई उसको कैसे प्लग करेंगे मैं आपको सिखा दूंगा। आने वाले एपिसोड में बताऊंगा कि आपकी date of birth के अंदर कौन सी ऐसी कमियां हैं। Remember, there is no date of birth which is perfect. Perfect कोई date of birth नहीं होती दोस्तों। हर date of birth के अंदर प्लस है, हर date of birth के अंदर माइनस है। तो जो कमियां हैं, जो वीकनेस है आपकी, उसको कैसे प्लग करना है ये मैं आपको सिखा दूंगा दोस्तों आने वाले एपिसोड्स के अंदर। तो the point which I drive to home, point यह है दोस्तों कि जो भी जीवन के अंदर कम रह गया है सिर्फ उसको पहचान लें। अगर आपको कारण पता चला जाएगा, पता चलेगा तो निवारण हम कर पाएंगे। कुछ आप कर लेना, कुछ मैं बता दूंगा आपको। इसलिए ऐसा ना हो कि जीवन में अंदर हम हमेशा यही कहें कि जीवन के अंदर जो है जहां प्रेम मिलना चाहिए था वहां मिला नहीं और जीवन के अंदर कुछ कमियां रह गई। दोस्तों कमियां दूर हो सकती हैं, बिलीव मी। चलिए दोस्तों चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और अब बात करते हैं आपके साथ अगले प्लेन की तीन, पांच और सात यानी कि बृहस्पति, बुध और केतु। अगर ये तीनों अंक इकट्ठे आपकी date of birth या चार्ट के अंदर बैठते हैं तो इसको कहते हैं Emotional Plane. अर्थात जो भी लोग तीन पाँच सात, अगर ये तीनों अंक आएंगे तो आई विल से इस तरह के लोग बहुत भावुक होते हैं, बहुत भावुक होते हैं। Their heart rules over their head. ऐसे लोगों को ऐसे बोलता हूं लोगों को कि दिल के राजा और दिल पे चोट। एक और बात, they are very good human being, excellent human being. कारण क्योंकि हमेशा ये दिल से सोचते हैं। मेरा मानना है दोस्तों कि जो आदमी दिल से सोचता है ना, वो कभी खराब नहीं हो सकता। They are very good human being, golden heart ऐसे लोगों को बोलता हूं। बट प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि जब भी क्रंच टाइम आता है ये हमेशा दिल से फैसले लेते हैं, और जब दिल से फैसले लेते हैं तो अक्सर दिल पे चोट लग जाती है। एग्जाम्पल देता हूं दोस्तों आपको मैं। ये लोग जब तीन पांच सात वाले होंगे तो क्या होगा, इनको पता होगा कि एक आदमी मुझे पहले ही दो बार चूना लगा चुका है, डिसीव कर चुका है, धोखा दे चुका है। अब क्या होगा, तीसरी बार फिर वो आदमी इसके पास आएगा, फिर वो बोलेगा अरे सर मेरे को ये प्रॉब्लम आ गई, मेरी माँ मर गई, मेरे को ये बीमारी हो गई, मेरा बच्चा बीमार हो गया, मुझे सर दस हज़ार रुपये दे दीजिए। इसको पता है कि ये झूठ बोल रहा है। ये उसको एक दो बार कहेगा नहीं नहीं तूने पहले भी धोखा किया था, लेकिन वो जब तीन चार बार गिड़गिड़ाएगा ये आदमी फिर तरस खा के अपने दिल से फैसला लेगा और उसकी मदद करेगा। I am not saying, I am not judgmental about thing, मैं इसके लिए जजमेंटल नहीं हूं कि गलत या ठीक है, मैं बता रहा हूं ये आदमी फिर उसकी मदद करेगा। क्या करेगा, दिल से डिसीजन लेगा। तो इस तरह के लोगों को बोलता हूं they are very emotional people. जल्दी से किसी के ऊपर हंस पड़ना, जल्दी से किसी बात पे रो पड़ना, जल्दी से भावुक हो जाना, हमेशा फैसले दिल से लेना, ये इनके साथ थोड़ी सी प्लस या थोड़े से माइनस होते हैं। माइनस ये है कि दिल पे चोट खाते रहते हैं, धोखे होते रहते हैं ऐसे, ऐसे लोगों के साथ। डिसअपॉइंटमेंट जो है ऐसे लोगों के साथ बहुत होती है। मैरिज सेक्टर क्वेश्चन मार्क ऐसा भी हो सकता है इनके साथ। लेकिन प्लस क्या है, they are very good human being, they are with the golden heart, ये इनका थोड़ा सा प्लस होता है। तो याद रखें दोस्तों, क्रक्स ऑफ द स्टोरी, अगर आपकी date of birth में तीन, पाँच और सात आता है तो इस तरह के लोग जो होते हैं थोड़े इमोशनल होते हैं। यस, अनदर फैक्टर, अगर तीन पाँच सात आता है तो इनकी खूबियां भी बता देता हूं दोस्तों। ये लोग क्या होंगे, एजुकेशन सेक्टर अच्छा हो सकता है, रिसर्च वर्क इनका अच्छा हो सकता है, they can be, they can be doctors, they can be good healers, they can be good occult, ज्योतिष, वास्तु, रेकी, इस तरह के प्रोफेशन अगर ऐसे लोगों को जाएं तो बहुत अच्छे सूट कर सकते हैं। एजुकेशन सेक्टर बहुत अच्छा ऐसे लोगों का हो सकता है, तो ये प्लस भी है इनके साथ। But the only advice which I want to give them, थोड़ा सा कंट्रोल करें अपने इमोशंस के ऊपर, जरा देख लें कि जो आप करने जा रहे हैं वो इमोशनल है या आप ब्रेन से डिसीजन ले रहे हैं। मैं ऐसा नहीं कहता कि पूरे डिसीजन ब्रेन से लें, मैं ऐसा भी नहीं कहता कि पूरे डिसीजन हार्ट से लें। You have to make a mix of both. तो ये मेरा दोस्तों आप लोगों के लिए थोड़ा सा सुजेशन रहेगा। आज दोस्तों इतना ही, घड़ी की सुई इजाजत नहीं दे रही है।
अगले एपिसोड में मैं आपके साथ बात करूंगा, अगर आपकी date of birth या चार्ट के अंदर 8, 1 और 6 अगर ये तीनों नंबर प्रेजेंट होते हैं तो क्या होता है। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आप हमारे वीडियोस को देखना चाहते हैं, वास्तु के वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो उसकी प्लेलिस्ट में जाके हमारे चैनल की वास्तु के वीडियोस भी आप देख सकते हैं। हमारे प्रोग्राम को दोस्तों प्लीज़ लाइक कीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा, हमारा हौसला अफजाई होगी, और हमारे प्रोग्राम को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। इसके साथ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को अगर नहीं किया है अभी तक, और बेल आइकन को हिट कीजिएगा ताकि आने वाले सारे वीडियोस आप तक ऑटोमेटिकली पहुंच पाएं। आज के लिए दोस्तों इतना ही, और जाने से हमेशा मैं कहता हूं कि परमात्मा आपको ढेर सारी खुशियां दे, सुख दे, आनंद दे, निरोग काया हो, and lead your life king.